Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and ideas channel में स्वागत है आपका। सबसे पहले हमें फिटिंग करनी है और उसके बाद में आप देख सकते हो ये शोल्डर कितना बड़ा है और आर्म होल भी बड़ा है, इन दोनों को ठीक करना है। और ये दूसरी साइड का भी शोल्डर में प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम को भी ठीक करना है। अब यहाँ पे मेरी कमर है और इसके कट्स कितने नीचे की साइड में है तो इन कट्स को भी हमें ठीक करना है। यहाँ पे हम सबसे पहले साइड से कट कर लेंगे। मेरे पास काफ़ी सारा मार्जिन है इसलिए मैं इसे कट करके ले रही हूँ। आपके पास अगर मार्जिन नहीं है लूजिंग यानी तो आप सिलाई खोल के और आयरन करके ले लेना। तो यहाँ पे मेरे पास है तो मैं इसे ईज़िली इसे इस तरह से कट करके ले लूँगी दोनों साइड से। आर्म होल्स में हम कटिंग नहीं करेंगे, सिलाई को खोल के आयरन कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह की सिलाई खोलना बहुत ही आसान होता है। इसमें से एक धागा आप पकड़ के खींचेंगे तो सारी सिलाई खुल जाएगी इस तरह से। तो मैं इसे खोल के आयरन करके ले लेती हूँ। हम हाथ में कोई चेंजेस नहीं करेंगे। यहाँ पे मैंने कुर्ती को आयरन करने के टाइम पे एक और प्रॉब्लम दिखा है। आप नीचे की साइड में देख सकते हो ये अनइक्वल में है तो इसे भी हमें इक्वल करना है। तो हम बाद में इसे ठीक करेंगे। सबसे पहले हम शोल्डर से शुरुआत करेंगे। आर्म होल्स हमेशा आप इन चारों आर्म होल्स को अच्छे से इस तरह से इक्वल में सेट कर लेना है। तो आपको पता ही है कि मेरा शोल्डर जो है वो बड़ा था तो हमें इसे छोटा करना है। अब इसे हम छोटा कैसे करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं पाव इंच जितना कट कर दूँगी। अब कट करने के टाइम पे इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारा आर्म होल जो है पूरा नीचे तक नहीं कट करना है। नीचे की साइड से टू या टू एंड हाफ इंचेस यानी ऊपर तक ही, नीचे की साइड से two two and half inches छोड़ते हुए हमें इस तरह से मिक्स कर देना है। आप वीडियो में देख सकते हो मैं कैसे मिक्स करी हूँ। अब यहाँ पे मैं इसे कट कर लूँगी पाव इंच जितना, और पाव इंच हमारा सिलाई में चले जाएगा यानी हाफ इंच हमारा शोल्डर कम हो जाएगा। इस तरह से आप शोल्डर अगर बड़ा होता है तो इसे ठीक कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं इसे कट करके ले लूँगी। मैं फिर एक बार आपको बता रही हूँ, मैं नीचे तक नहीं कट करी हूँ। अब यहाँ पे रेडीमेड जो कुर्ती होती है उसके जो आर्म होल्स होते हैं वो दोनों इक्वल में होते हैं इस तरह से। तो यहाँ पे हम इसे फिनिश और अच्छे से फिनिशिंग देने के लिए फ्रंट साइड से भी थोड़ा सा हम कट कर लेंगे। और ये भी हम पूरा नीचे तक नहीं, टू एंड हाफ इंचेस छोड़ते हुए मिक्स करते हुए इस तरह से कट कर लेंगे। आप देख सकते हो मैं इस तरह से कट करके निकाल दी हूँ। अगर आपको मेज़रमेंट निकालना नहीं आता है तो अभी मैं आपको जैसे दिखाऊंगी उस तरह से आप मेज़रमेंट निकालोगे तो आपकी फिटिंग एकदम परफेक्ट आएगी। तो सबसे पहले हम टेप ले लेंगे। तो यहाँ पे मेरा चेस्ट है थर्टी थ्री एंड हाफ, तो यहाँ पे मैं थर्टी थ्री एंड हाफ पे इस तरह से टेप को पकड़ के एक बार फोल्ड कर लूँगी और जहाँ पे मेरा फोल्ड हुआ है टेप वहाँ पे फिर से एक बार इसे इस तरह से पकड़ के फोल्ड कर दूँगी। यहाँ पे एट एंड हाफ पे एक पॉइंट कम आ रहा है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं एट एंड हाफ पूरा ले लूँगी।
यहाँ पे मैंने चेस्ट के लिए टिक लगा दी हूँ। यहाँ पे ये पॉइंट लगा चुकी हूँ मैं। अब हम कमर के लिए मेज़रमेंट निकालेंगे। तो यहाँ पे हम शोल्डर से मैं 15 पे अपनी कमर का टिक लगा दूँगी इस तरह से। अब यहाँ पे मैंने सेम उसी तरीके से कमर का माप भी निकाले सो है। मेरी कमर है 28, तो यहाँ पे मैं 7 पे टिक लगा दूँगी इस तरह से। अब जो हिप के लिए हमें लगाना है तो यहाँ पे मैं शोल्डर से 19 पे टिक लगाऊंगी, कोई कोई 21 पे भी लगाते हैं। तो मेरा हाइट के हिसाब से 19 ठीक रहे तो मैं यहाँ पे 19 पे ही लगाऊंगी। तो मेरी जो हिप है 35 एंड हाफ है, तो यहाँ पे मैं 9 पे टिक लगा दूँगी इस तरह से। अब इन सारे पॉइंट्स को अच्छे से मिक्स करते हुए एक डार्क लाइन बना लेंगे। आप यहाँ पे स्केल की हेल्प लेकर अच्छे से लाइन बना सकते हो। यहाँ पे मैं हाथ से ही डार्क लाइन बना ली हूँ, अब आपको अच्छे से दिख रहा होगा। अब हम दूसरी साइड में भी डॉट्स लगा लेंगे इसी तरह से। अब इस कुर्ती में इतने सारे प्रॉब्लम हैं तो इस कुर्ती को लिया ही क्यों है, रिटर्न कर सकते थे ना, रिटर्न भी कर सकते थे फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं ये कुर्ती को आपके लिए ली हूँ और ये वीडियो सिर्फ आपके लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैं हाथ में कोई भी चेंजेस नहीं करने वाली हूँ। तो हाथ को मैंने जॉइंट करके ले ली हूँ, आप देख सकते हो इस तरह से। इसका आर्म होल जॉइंट हो गया है। अब यहाँ पे आप इसे आर्म होल में देख सकते हो इस तरह से क्लाथ निकला हुआ है। ये क्लाथ इसलिए निकला है कि हमने शोल्डर को छोटा किया था, बट हमारे आर्म होल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे हम इस तरह से पकड़ के स्टिचिंग करना है। तो चलो मशीन पे चलते हैं। यहाँ पे हम मशीन पे आ गए हैं। तो आप इस कुर्ती में देखे कि कितने सारे प्रॉब्लम्स थे, तो ये प्रॉब्लम्स आपको भी आ सकती है। तो इसे कैसे ठीक करना है, इसके लिए मैं इस कुर्ती को रिटर्न नहीं करी हूँ और आपके लिए इस कुर्ती में सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करके दिखाऊंगी, जितना हो सके उतना। तो इस तरह से हम इसे स्टिच कर लेंगे। अब हम आर्म होल्स के इधर दिखाऊंगी। तो मेरा जो आर्म होल है वो 8 है, बट यहाँ पे मैं 1 इंच लूजिंग देते हुए यहाँ पे 9 इंच पे मैं इस आर्म होल को स्टिच कर लूँगी। आप सोच रहे होंगे यार 9 इंच पे क्यों आ, सिलाई कर रहे हैं, तो सिलाई इसलिए कर रही हूँ क्योंकि फ्रेंड्स इसमें आपको मैंने बताई थी शोल्डर का, आर्म होल्स का और दोनों शोल्डर्स में इसमें प्रॉब्लम है। तो मैं एक बार इसे कुर्ती को पहन के देखूँगी, फिर बाद में फिटिंग वाली सिलाई डालूँगी। जब मेरे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे तब मैं इसे फिटिंग वाली सिलाई स्टिच कर दूँगी। तो यहाँ पे हम इसे लॉक कर देंगे इस तरह से। दूसरी साइड में भी मैं इसी तरह से स्टिच करके ले लूँगी। तो यहाँ पे मैंने दोनों साइड से इस तरह से स्टिच करके ले ली हूँ, आप देख सकते हो दोनों साइड में एक एक इंच लूजिंग देते हुए मैंने स्टिच करे सो है। मैंने इसे पहन के देखी हूँ, मेरे सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो गए हैं। ये कुर्ती अब बराबर है, फिटिंग वाली सिलाई डालना है। तो यहाँ पे मेरा हिप मैं 9 इंच पे टिक लगाऊंगी और कमर है 7, सेवन इंचेस और चेस्ट है एट एंड हाफ। और यहाँ पे ये फिटिंग वाली सिलाई डालने के बाद मेरी कुर्ती एकदम बराबर हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने मेज़रमेंट मैंने आपको पहले ही दिखाई थी। यहाँ पे मैं एक इंच लूजिंग देते हुए दोनों साइड में इस तरह से डार्क लाइन बना ली हूँ। अब इस लाइन के ऊपर ही मैं स्टिच करके दिखाऊंगी आपको। यहाँ पे मैंने स्टिच करके ले ली हूँ। आप देख सकते हो इस तरह से यहाँ पे मैंने दोनों साइड से स्टिच करके ले ली हूँ। अब यहाँ पे हमें इस क्लाथ को कट करना है, तो यहाँ पे हम इसे इस तरह से कट करके निकाल देंगे अभी। तो आपको नीचे तक कट नहीं करना है, सिर्फ इस तरह से कट करेंगे तो इसका फिनिशिंग आ जाएगा इस तरह से। अब यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से सेट कर ली हूँ, नीचे का भी मैंने सेट कर दी हूँ। अब हमें कट्स इसके स्टिच करना है, तो यहाँ पे लॉक है इसका, तो इस तरह से हम इसे फोल्ड करके इसके कट्स भी हम स्टिच करके ले लेंगे। तो यहाँ पे मैं कट्स भी स्टिच करके ले लेती हूँ और मैं आपको पहन के भी दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने फिटिंग कर चुकी हूँ और जो ये शोल्डर का जो प्रॉब्लम था मैंने ये भी ठीक कर दी हूँ और जो आर्म होल का जो प्रॉब्लम था वो भी मैंने ठीक कर दी हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे आप इस तरह से आप भी ठीक कर सकते हो। जो सेकंड शोल्डर का जो प्रॉब्लम था वो भी ठीक हो गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर देना। फ्रेंड्स इससे जो भी नई वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। फिर नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।